Hello friends, welcome to dakshayuenglishgliterature zone. दोस्तों, जैसा कि मैंने पिछली वीडियो में आपसे बोला था, आपसे प्रॉमिस किया था कि मैं कुछ MCQ क्वेश्चंस ज़रूर लेके आऊँगी। London जो बाय williamblake ने ये पोम लिखी है और इसी के रिगार्डिंग मैं कुछ इंपॉर्टेंट, क्योंकि उस वीडियो में इतना टाइम नहीं होता कि उसमें सारी चीज़ें तो डिस्कस नहीं कर सकते हैं, तो इसीलिए मैंने ये नेक्स्ट वीडियो बनाई है। जो ये वाली वीडियोस देख रहे हैं वो नेक्स्ट, इससे पहले वाली वीडियो जो London है जिसमें मैंने लाइन टू लाइन उसको हिंदी में डिस्क्राइब किया है, अच्छे से समरी आपको बताई है, तो आप वो पहले देख सकते हैं। उसमें कोई प्रॉब्लम भी नहीं है, अगर आप क्वेश्चंस डायरेक्ट देख सकते हैं तो वो भी देख सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं फटाफट। London बाय williamblake। London की मैं आपको इसमें बताना चाहूँगी, जो ये पोम है London, ये बड़ी ही सुंदर, मुझे तो बहुत अच्छी लगी ये पोम। तो इसमें जो मैं आपको इसका जो इसका कलेक्शन है, जो इसकी बनावट है, मैं वो चीज़ आपसे डिस्कस कर देती हूँ। London जो पोम है वो डिवाइडेड है इनटू फोर स्टेंजाज, चार स्टेंजा है जिसमें कि मैंने उसमें पहले भी आपको बताया था। और जो इसकी राइमिंग है वो है ए बी ए बी। इस राइमिंग स्कीम से इस पोम को लिखा है williamblake ने। This gives it a very simple rhythm which reflects its place as a song in Blake's collection. Blake की जो कलेक्शन है, आ, मैंने दोस्तों ये भी जिक्र किया था कि ये पोम किस आ, उनकी जो दो फेमस पोम है, एक सॉन्ग ऑफ एक्सपीरियंस है, एक सॉन्ग ऑफ इनोसेंस है। तो ये सॉन्ग ऑफ एक्सपीरियंस का कलेक्शन है जिसमें मैं इसको, इसका जो राइमिंग स्कीम है आप वो इस चीज़ को नोटिस कीजिए। जैसे है, in every cry of every man, in every infant's cry of fear, in every voice, in every ban, the mind forged manacles I hear. तो इसमें जो ए बी ए बी का राइम आया है वो है cry of every man. So man को जो फॉलो किया है वो बैन ने किया है, बैन से उसका राइम है, और फियर का राइम बना है हियर से। तो आप देख सकते हैं एग्जाम्पल भी, इसमें जो राइमिंग है वो ए बी ए बी की है। चलिए जल्दी से नेक्स्ट हम इसकी डिस्कस कर लेते हैं London की पोम का। What is the message of the poem London by williamblake। इसमें मैसेज क्या देना चाहते हैं williamblake जो ये पोम है। तो इसके लिए मैं, मैंने जो ये क्वेश्चंस बनाया है आप इसको अच्छे से समझ लीजिए, पढ़ भी लीजिए और थोड़ा बहुत माइंड में भी रख लीजिए, अदरवाइज आप इसको फिर से देख सकते हैं। और आप प्लीज़ वीडियोस को एंड तक ज़रूर देखा करें, कुछ ना कुछ इंपॉर्टेंट बातें ज़रूर निकल कर आती हैं। सो, ये पोम है London analyses and points out cruelty and injustice occurring in the society and criticises the church and the British monarchy. वहाँ पर उस टाइम ब्रिटिश मोनार्की का बहुत ज़्यादा चलन था और इसीलिए London में वो एनालाइज कर रहे हैं williamblake उस पॉइंट ऑफ व्यू से जहाँ पे क्रूअल्टी बहुत ज़्यादा देखने को मिल रही है, इनजस्टिस हो रहा है, गरीब के साथ अलग, अमीर अमीर जो कर रहे हैं, और in the society and criticise कर रहे हैं चर्च को भी, क्योंकि चर्च के सामने ये चर्च उस चीज़ से शर्मसार हो जाती है ये चीज़ देख के कि वो जो छोटे बच्चे हैं, it articulates the social grievances of marginalised people, जिनके पास मार्जिन है, जीने के लिए सब कुछ है, वो अपना अच्छा खा रहे हैं पी रहे हैं, उन लोगों के द्वारा जो शोषण किया जा रहा है, such as prostitutes and chimney sweepers who use to be children during that time. जो अमीर लोग हैं वो तो अपनी सेवा करवा ही रहे हैं, अपनी सुविधा के लिए उन्होंने छोटे छोटे बच्चों को रखा है, जो चिमनी स्वीपर्स हैं वहाँ पर उस टाइम जो टाइम था वो इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन का था, वहाँ पर चिमनियाँ फैक्ट्री उसमें बहुत ज़्यादा थी और उन्हें सफ़ाई के लिए वहाँ पे छोटे बच्चों को रखा जाता था, जो छोटे बच्चे उनको साफ़ करते थे, क्योंकि उनके, मैंने आपको पहले उस मेरी जो लास्ट वीडियो है London, उसमें जब मैं उसके ट्रांसलेट करी तो मैंने आपको बताया था कि छोटे बच्चों को इसलिए भेजा करते थे क्योंकि जो चिमनी के होल होते हैं वो बहुत छोटे थे, इसलिए बच्चों का वहाँ पर यूज़ होता था और इवन वो कम पैसे में भी काम कर देते थे। चलिए डिस्कस करते हैं कुछ MCQ क्वेश्चंस इसके, फटाफट से कर लेते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, williamblake was a poet and a dash. दोस्तों मैंने जो इसके क्वेश्चंस बनाए हैं वो इसलिए कि मैंने आपको इसमें ऑप्शंस नहीं दिए हैं, क्योंकि ऑप्शन से कई बार होता है वो चारों ऑप्शन माइंड में सेट हो जाते हैं, तो आप, मैंने सिर्फ एक ही आंसर इसका लिखा है विदाउट एनी चॉइस, ताकि आप सीधा आंसर पढ़ें और वो आपके माइंड में क्लिक कर जाए। आप कहीं भी उसको MCQ में देखते हैं तो आप फटाफट से उसको क्लिक कर देंगे विदाउट एनी कंफ्यूजन। तो williamblake जो थे पोएट तो थे ही, लेकिन उसके साथ वो एक पेंटर भी थे। Question number two, London was first published in 1794। 1794 आप इसको याद जरूर रखेंगे, जिस तरीके से मैं आपसे डिस्कस भी कर रही हूँ तो आपको ये वीडियो ही देखनी काफ़ी रहेगी जहाँ तक मैं आशा करती हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, London was published in which collection. London जो पोम है वो कि, कौन सी कलेक्शन में, तो आप लोगों को पता चल ही गया होगा, song of experience. So next question, what significant event was happening at the time of the poem. जब ये पोम लिख रहे थे williamblake, तो क्या सिग्निफिकेंट इवेंट था उस टाइम का जो चल रहा था अंतराल, वो क्या था? तो वो था दोस्तों द इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन। वहाँ पर इंडस्ट्रियाँ गुड्स बनाने के लिए काफ़ी डेवलप हो रही थी उस दौरान, तो ये तब का पीरियड था। Question number five, what is the theme of London. London जो पोम है उसकी जो थीम है जिसके आधार पर वो पोम बनाई है williamblake ने, वो क्या है? वो है माइजरी। माइजरी मतलब सिंपैथी है उन्हें हर चीज़ से, और जो वहाँ दयनीय स्थिति हो रखी है उसके ऊपर उन्होंने ये पोम लिखी थी। तो चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की। What is the meter of the poem London. London जो पोम बनाई है उसका मीटर क्या है? अगर हम सोचें इसको ग्रामेटिकली तो आयम्बिक टेट्रामीटर में आप सभी लोग जानते हैं, आयम्बिक टेट्रामीटर में बनाई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is chartered mean. Chartered का मीन, मीनिंग क्या है इसमें? चार्टर्ड का मीन है confined and legally defined. Confined है बहुत ही अच्छे से, मैंने आपको पहले ही बताया था, जो डेजिग्नेटेड होता है बहुत सोफिस्टिकेटेड होता है चार्टर्ड, बहुत अच्छे से, जहाँ पर गवर्नमेंट का अधिकार था, थेम्स नदी को भी वो चार्टर्ड बोल रहे थे और वहाँ की गलियों को भी चार्टर्ड बोल रहे थे, तो बहुत अच्छे से बनी हुई पॉश एरिया, सो वो वही, ये वही है, कन्फाइंड है, बहुत अच्छे से बना हुआ और लीगली डिफाइंड है, मतलब गवर्नमेंट का वहाँ पर राज था। Whose cry appalls the church. Church को अपैल्स मतलब शर्मसार होना, अपैल्स जो वर्ड है उसका मतलब होता है शर्मसार। सो, किसकी क्राई से जो चर्च है वो शर्मसार हो जाती है, तो वो है द चिमनी स्वीपर्स। चिमनी स्वीपर्स आपको पता ही है, छोटे बच्चे थे वहाँ पर, तो चिमनी स्वीपर्स के आवाज़ से, क्राई से चर्च जो है वो शर्मसार अपैल्स हो जाती है।
नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, what runs down the palace wall? क्या बह रहा था पैलेस वॉल पे? वहाँ की जो बड़ी बड़ी ऊँची इमारतें थी, महल थे, उन पे क्या, उनकी दीवारों पे क्या बह रहा था? ब्लड, सोल्जर्स का ब्लड। वो जो अपने लिए उनकी सुरक्षा में अपना ब्लड शेड कर रहे थे, बहा रहे थे, खून बहा रहे थे, पर उनकी सुरक्षा कर रहे थे, उन्हें सुरक्षित रख रहे थे। तो इसी आधार पे ये क्वेश्चंस, ये लाइन उन्होंने लिखी थी पोम में और ये क्वेश्चन मैंने बनाया है। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, what does the speaker hear everywhere? Speaker जो williamblake है उनको हर जगह पर क्या सुनाई दे रहा है? माइंड फोर्ज मैनिकल्स। जो माइंड है लोगों का वो बहुत ज़्यादा फोर्सफुली, बहुत ज़्यादा दबाव में है और उनके दिमाग में जंजीरों की बेड़ियां हैं, वो अपने आप को आज़ाद नहीं समझते, वो अपने आप को गुलाम समझते हैं। उन्हीं की जंजीरें, मैनिकल्स मतलब जंजीर होता है, उन्हीं की बेड़ियां उन पर कहीं कहीं ना कहीं लगी है। तो दोस्तों आशा करती हूँ आपको ये वीडियो ज़रूर अच्छी लगी होगी। आप इसे ज़रूर प्लीज़ कमेंट करें, लाइक करें, शेयर करें और हाँ प्लीज़ इसे सब्सक्राइब, मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए ताकि मेरी लेटेस्ट वीडियोस आपको मिलती रहें और बेल आइकन को आप प्लीज़ प्रेस कर दीजिए ताकि नोटिफिकेशन, जब भी मैं वीडियो बनाऊँ आपको नोटिफिकेशन ज़रूर आए। Thank you so much, take care.